शहर की इलावारे स्लाशों को कई वर्षों से अंतिम संस्कार करने वाली संस्ता गरीब नवास कमिटी के सैयद इनायत अली ने परिवार से बिछड़े बुज़र्ग को उनके बच्चों से मिलवा दिया गरीब नवास कमिटी के संचालग इनायत अली ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि सिंधी कैम्प में एक बुजर्ग कई दिनों से बुरी हालत में पढ़ा हुआ है जिसके बाद गरीब नवास कमिटी के सदस्यों वहां पहुँचे और बुजर्ग से चर्चा की तो उन्होंने अपना नाम मनसूर अली बताया इनायत अली के अनुसार बुजर्ग की मानसिक हालत ठीक नहीं है जिसके बाद उन्हें संस्ता के सदस्यों दोरा रेन बसेरा पहुचाया गया बुजर्ग से जब उनका पता पोचा गया तो वे ठीक से बता भी नहीं पा रहे थे संस्ता के सदस्यों ने बुजर्ग की पता साजी की तो उनकी परिवार का पता चल गया संस्ता के सदस्यों ने परिवार के लोगों से संपर्क किया और बुजर्ग की रेन बसेरा में होने की जानकारी दी जिसके बाद उनका बेटा अपने पिता को लेने रेन बसेरा पहुँचा वही परिवार के लोगों ने अपने गुमशुदा बुजर्ग के मिल जाने पर खुशी का इजहार करते हुए कमिटी के सदस्यों को धन्यवाद दिया लगवग दो वर्षों से बुजर्ग लापता थे अपने पापा को दूनने के लिए दो साल से क्रियास कर रहूं और वो गरीम नमाज कमेटी के माद्यम से मुझे आज मिले हैं मैं बहुत खुश हूं अपने पापा से लेकर बस सुक्रिया ये आदमी कहां पे मिले थे आपको कि वेक्ति का नाम मंसूर अलिय है जो कि सिंधी कैम के पास पिछले 10 दिन से पड़े हुए थी हम लोगों ने उनको रहा चलते लोगों की जानकारी से पता चला कि कोई बुजर्गवार गोड़ पर पड़े हुए हैं इनको हम लोगों ने अपनी गाड़ी के माध्यम से अपने साथ वाले लगों को भेज के कोसिस की जिससे एक लिंक मिल गया उन्होंने इनके बेटों का और इनके परिवार के बारे में जानकारी दी आज उनका बेटा मिल गया है जो रहन बसेरे में आया है अपने पापा को लेनी है उसने बताया है कि थोड़ी सी इनकी दिमागी हम लोगों ने भी काफी प्रयास किया आज हमको मिल गए हमारे परिवार खुस है हम लेने हाएं उनके बेटे को हम उनके हाथ में दे रहें कि भी आपने पापा को लेके चले जाएं तो बहुत खुस है अपने साथ दे जाने के लिए आया होगा क्या नाम है आपका कहार एक तरे की रपोर्ट